संयुक्त राष्ट्र की सालाना वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2021 में भारत को एक स्थान मिला है, जबकि पाकिस्तान को इस रिपोर्ट में 105वां स्थान दिया गया है। वहीं इस रिपोर्ट में फिनलैंड को पहला स्थान दिया गया है। इस रिपोर्ट में ये बताया जाता है कि किस देश में लोग कितने खुश हैं। खुशहाल देशों की बात की जाए तो फिनलैंड के बाद Ireland, Denmark, Switzerland, Netherland, Sweden, Germany और नॉर्वे हैं। वहीं भारत के पड़ोसी देशों की बात की जाए तो बांग्लादेश भारत से ऊपर यानी 101वें पायदान पर है और चाइना चौरासीवें स्थान पर है। 2017 में आई इस रिपोर्ट में भारत 122वें स्थान पर था, जो 2018 में 133वें पर आ गया। वहीं 2019 में भारत और नीचे 140 पर आ गया और 2020 में एक स्थान पर आ गया। 2020 से अगर इस साल की रिपोर्ट का आकलन किया जाए तो भारत ने इस साल अच्छा प्रदर्शन किया है, मगर 2017 के बाद से भारत लगातार इस रिपोर्ट में गिरता जा रहा है। इस रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि फिनलैंड दुनिया का सबसे खुशहाल मुल्क है। वो बीते चार सालों से एक नंबर पर कायम है। फिनलैंड के बारे में इस रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि वह सबसे सुरक्षित और सुशासन वाला देश है। वहाँ पर भ्रष्टाचार भी कम है और सामाजिक तौर पर प्रगतिशील भी है। इसके अलावा फिनलैंड की पुलिस दुनिया में सबसे भरोसा करने वाली पुलिस बताई गई है। वहाँ के नागरिकों को मुफ़्त इलाज की सुविधा प्राप्त है, जो देश की लोगों की खुशहाली की एक बड़ी वजह मानी जा रही है। वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट के शुरुआती दस स्थानों पर आए देशों की बात की जाए तो वह आर्थिक मामलों में काफ़ी बेहतर हैं। वहाँ के लोगों पर आर्थिक मामलों का दबाव कम है, जबकि भारत में स्थिति ऐसी नहीं है। महामारी के कारण लॉकडाउन की वजह से भारत में करोड़ों लोगों की नौकरियाँ जा चुकी हैं। काम धंधे पर बुरा असर पड़ा है। ऐसे में भारत की केंद्र सरकार और राज्य सरकारों पर यह ज़िम्मेदारी आ गई है कि देशवासियों को खुशहाल बनाने में पूरी ताकत झोंक दें।